नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे जामताड़ा जिला में vacancy निकल के आया है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, जिला ग्रामीण विकास अभिकरण जामताड़ा, ये एमजी नरेगा के तहत ये संविदा के आधारित पर vacancy को निकाला गया है। तो यहाँ पे टोटल छः तरह की पोस्ट के लिए vacancy निकाला गया है, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, पहला नंबर में प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी, दूसरे नंबर में तकनीकी सहायक है जो सहायक अभियंता के समकक्ष के लिए है, तीसरे नंबर में है कनीय अभियंता, लेखा सहायक, कंप्यूटर सहायक और ग्राम रोजगार सेवक। तो ग्राम रोजगार सेवक का सबसे ज़्यादा सीट है, पच्चीस सीट है, अपॉर्चुनिटी आपके पास है, आप इस फॉर्म को जरूर भरें। तो इसके बारे में हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं। जैसा कि सबसे पहले हम बात करें सैलरी के बारे में, तो यहाँ पे देखिए ये सैलरी दिया गया है इसका, ठीक है। और ये जो है सैलरी मानदेय जो है प्रत्येक महीना आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है कि जो ये सीट है, ये जो सीट जितना दिया गया है ये समय के हिसाब से, डिमांड के हिसाब से घट या फिर बढ़ सकता है। कुछ नियम एवं शर्तें इसके बारे में दिया गया है, ठीक है। तो नियम एवं शर्त क्या है कि ये जितने भी vacancy निकाला गया है बिल्कुल संविदा के आधारित है, संविदा के ऊपर आधारित है और ये बिल्कुल ही अस्थायी है। आप किसी भी तरह से अस्थायीकरण के लिए आप इसमें जोड़ नहीं कर सकते हैं। दूसरा नंबर में है कि यदि आप आरक्षण कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या फिर B C one, B C two में आते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। पदों में जो आरक्षण जो आपको मिलता है, जिस तरह से पहले मिलते आ रहा है उसी तरह से ही मिलेगा। यदि आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो यहाँ पे भारतीय नागरिक होना जरूरी है। पाँच नंबर में है कि जिला में तैयार मेधा सूची की अवधि दो वर्षों की होगी, ठीक है। अब हम आते हैं शैक्षणिक योग्यता के बारे में कि कौन सा पोस्ट के लिए कितने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रखा गया है, इस चीज़ को आप जरूर समझ लीजिए तो ही फॉर्म को भरें। पहला पोस्ट में यदि हम आते हैं प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के लिए, तो इसमें क्या है कि किसी भी विषय में ग्रेजुएशन आपको होना ज़रूरी है पचपन प्रतिशत अंक के साथ। क्या है, पचपन प्रतिशत अंक के साथ ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है ऑनर्स पेपर में। और अगर यदि पचपन प्रतिशत के पचपन प्रतिशत से कम है और अगर यदि आपने मास्टर डिग्री किया है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन मेरिट में क्या है, दस परसेंट घटा करके उसमें मेरिट निकाला जाएगा। अतिरिक्त योग्यता में इसके लिए जो रखा गया है वो रखा गया है P G D C A, M B A, P G D B M, यानी कि बहुत सारा अतिरिक्त योग्यता है जो आपको मेरिट बनाने में ये काम आएगा। उसी तरह से बी नंबर में भी यहाँ पर है, तो वीडियो को थोड़ा सा रोक लीजिए, इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए या फिर रोक के आराम से आप इसको पढ़ लीजिए, क्या कि हम यदि बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। चलिए अगला जो पोस्ट है आपका वो है तकनीकी सहायक का, जो सहायक अभियंता के समकक्ष है। तो इसके लिए जो अनिवार्य योग्यता रखा गया है वो सिविल संकाय में बीई या फिर बीटेक होना अनिवार्य है। अतिरिक्त योग्यता में इसके ऊपर आएगा आपका M Tech, P G D C A, M C A या फिर M S C computer science. उसी तरह से बी नंबर में यहाँ पे दिया गया है P G D C A, M C A, ये सारी जो है ये अतिरिक्त योग्यता के रूप में माना जाएगा।
आठ नंबर में यहाँ पे है कनीय अभियंता। तो कनीय अभियंता के लिए यदि आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सिविल संकाय में डिप्लोमा जो है अनिवार्य है, ठीक है। तथा सिविल संकाय में बीई या फिर बीटेक उत्तीर्ण अभ्यर्थी अभ्यर्थी भी आवेदन हेतु योग्य होंगे। तो यहाँ पे दोनों भर सकते हैं, जिनका बीई या फिर बीटेक है या फिर जो सिविल में डिप्लोमा जिन्होंने किया है सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे एडिशनल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में ये सब रखा गया है, बी बी ई है, बी टेक है, बी सी ए है, बी एस सी है कंप्यूटर साइंस में, और यहाँ पे बी और सी नंबर में ये सारी अतिरिक्त योग्यता दिए गए हैं। तो आप इसको थोड़ा रोक लीजिए और अच्छी तरह से पढ़ लीजिए। यदि हम बात करते हैं लेखा सहायक यानी कि अकाउंटेंट के बारे में, तो इसके लिए रखा गया है न्यूनतम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको बीकॉम करना ही करना है। यदि आप बीकॉम किए हैं पचपन प्रतिशत अंक के साथ तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और अगर यदि आपका बीकॉम में पचपन प्रतिशत से कम है और अगर यदि आपने उसके पश्चात यदि आपने एम कॉम किया है, ठीक है, एम कॉम किया है तो बी कॉम के कुछ कुल पाँच प्रतिशत अंक हटा करके आपको मेरिट लिस्ट में शामिल किया जाएगा, यानी कि आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। और अकाउंटेंट के लिए जो एडिशनल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो रखा गया है वो मान्यता प्राप्त संस्थान से M com, B C A, M S C, M C A, P G D C A या फिर एम एस सी अतिरिक्त योग्यता के रूप में आपका माना जाएगा। कंप्यूटर सहायक पोस्ट की यदि हम बात करें दस नंबर में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, तो इसके लिए जो अनिवार्य योग्यता जो रखा गया है वो रखा गया है कहीं से भी जो सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान है वहाँ से बी सी ए, ठीक है, जो कंप्यूटर ऑनर्स होता है, या फिर बी सी ए कंप्यूटर सामान्य, या फिर बी सी ए सामान्य स्नातक उत्तीर्ण, यानी कि जिन्होंने बी सी ए वगैरह किया है वो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अतिरिक्त योग्यता लगभग लगभग सबका सेम ही है, P G D C A है, एम सी ए है या फिर एम एस सी है कंप्यूटर साइंस में। ये सारे जो एडिशनल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है सभी पोस्ट के लिए सेम ही रखा गया। सबसे बड़ा ज़रूरी चीज़ जो है आपको समझना ये है ग्राम रोजगार सेवक के बारे में। और सबसे अधिक सीट ग्राम रोजगार सेवक का ही होता है और इसमें सिलेक्शन होने का ज़्यादा संभावना होता है। तो सबसे पहला बात यहाँ पे आपको मैट्रिक पास होना ज़रूरी है, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से इंटरमीडिएट या फिर मैट्रिक परीक्षा के पश्चात किसी भी ट्रेड में आईटीआई मैट्रिक के पश्चात आईटीआई की स्थिति में आईटीआई के प्राप्त प्रतिशत को इंटरमीडिएट प्राप्त प्रतिशत के समतुल्य समझा जाएगा। यानी कि इस बात को आप समझ लीजिए, अगर यदि आपने मैट्रिक किया है सिर्फ और उसके पश्चात यदि आपने आईटीआई किया है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। आईटीआई का जो भी आपका परसेंटेज होगा उसको इंटरमीडिएट में शामिल किया जाएगा। यानी कि यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जिन्होंने इंटर ग्रेजुएशन पीजी वगैरह भी किया है वो आईटीआई में यदि उनका ज़्यादा परसेंटेज रहता है तो मैट्रिक और सिर्फ आईटीआई दिखा करके फॉर्म को भरते हैं और वो मेरिट लिस्ट में सीधा उनका सिलेक्शन हो जाता है। तो आपको भी ये चीज़ ध्यान रखना है। हालांकि यदि आपका पीजी है या फिर जो भी मास्टर डिग्री वगैरह है वहाँ से भी आपको मेरिट लिस्ट बनाने में सहायता प्राप्त होगी, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है।
एडिशनल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में यहाँ पे किसी भी विषय में यदि आप ग्रेजुएशन किए हैं, सामान्य स्नातक, बीएससी, बीसीए या फिर स्नातकोत्तर यानी कि पीजी डिग्री आपके पास है, तो ये सारी आपको मेरिट बनाने में काम आएगा, ठीक है। तो ये था एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। और अगर यदि जो भाई बंधु का जिनका मार्क्स जो है सीजीपीए में दिया गया है, वो मार्कशीट के साथ साथ सीजीपीए और फिर डीजीपीए रूपांतरण चार्ट भी संलग्न करेंगे ताकि आपका परसेंटेज निकालने में सुविधा होगा। यदि हम उम्र सीमा की बात करें तो उम्र सीमा कम से कम अठारह वर्ष होना चाहिए और जनरल कैटेगरी में आप आते हैं तो अधिकतम पैंतीस वर्ष है और दिव्यांग व्यक्ति के लिए चालीस वर्ष है। जब B C one B C two में आते हैं तो अधिकतम सैंतीस वर्ष, दिव्यांग के लिए सैंतालीस वर्ष। महिला हैं तो अधिकतम अड़तीस वर्ष और अड़तालीस वर्ष। यदि आप एस टी एस सी के कोई भी महिला या पुरुष हैं तो उनके लिए चालीस वर्ष, अधिकतम पचास वर्ष। तो इस तरह से यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एज वगैरह सारा कुछ कंप्लीट हो गया। और यहाँ पे कुछ जो है ये कुछ नेसेसरी ज़रूरी चीज़ें दी गई है, तो आप इसके बारे में भी यहाँ पे वीडियो को थोड़ा सा रोक करके पढ़ लें, ठीक है। यहाँ पे आप इस फॉर्म को कैसे भर सकते हैं, ठीक है। तो इस फॉर्म को भरने के लिए यहाँ पे दिया गया है इक्कीस नंबर में आ, कुछ ज़रूरी चीज़ें। तो देखिए, आवेदन पत्र दिनांक छः तारीख दसवां महीना दो हज़ार इक्कीस से लेकर के बाईस तारीख दसवां महीना दो हज़ार इक्कीस तक आप ऑनलाइन के माध्यम से भर सकते हैं, जिसका वेबसाइट दिया गया है ये वाला। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, वहाँ पे फॉर्म ऑनलाइन भरने का व्यवस्था दिया गया है। और अगर यदि आप ऑनलाइन नहीं भरते हैं तो जामताड़ा के कार्यालय जिला ग्रामीण विकास अभिकरण, ये इसका ऑफिस है, ठीक है। यहाँ इस पते पर अपनी निबंधित डाक के माध्यम से यानी कि स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, फॉर्म को जमा कर सकते हैं। और जमा करते समय आपको क्या ध्यान देना है कि आवेदन हेतु लिफाफे के ऊपर आवेदित पद का नाम, यानी कि छः पोस्ट में जिस जिस पोस्ट के लिए आप फॉर्म को भर रहे हैं उसका नाम जो है और पद का नाम जो है बड़े बड़े अक्षरों में आपको लिखना होगा। और नियुक्ति से संबंधित विस्तृत जानकारी जिले की वेबसाइट, जो वेबसाइट है W W W dot Jamtara dot N I C dot in एवं जिला ग्रामीण विकास अभिकरण कार्यालय से प्राप्त किया जा सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही। यदि आप एलिजिबल हैं तो फॉर्म को ज़रूर भरिए। और इस फॉर्म को भरने का जो ऑफलाइन जो फॉर्मेट है वो फॉर्मेट इस तरह से है। तो अब यहाँ पे देख लीजिए, आपको इसी के हिसाब से आपको फॉर्म को भरना है। मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।